नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं patta ghobi Mutter की सब्ज़ी। तो आप देख सकते हैं कितनी सुंदर, कितनी खूबसूरत लग रही है सब्ज़ी बनकर। तो शुरुआत करते हैं सब्ज़ी बनाने की। प्याज ली है, कुछ हमने हरी मिर्च ली है, अदरक लिया और टमाटर लिया और patta ghobi का हमने एक फूल लिया। तो उसको हम काट कर बारीक बारीक इस तरीके से जल्दी से तैयार कर लेंगे और बारीक बारीक काटेंगे ताकि जो सब्ज़ी में जो पत्ते हैं ज़्यादा बड़े नहीं लगें। और साथ ही में हम कुछ मटर, तकरीबन आधा किलो के करीब हमने मटर लिए हैं और दो पोथी के करीब हमने जो है लहसुन लिया, वो कूट लिया। उसमें हरी मिर्च पाँच सात जो हरी मिर्च लिए हैं वो काट, वो भी साथ में कूट लिए हैं। और अच्छे से कूटने के बाद मोम दस्ते में और प्याज हमने एक लिया है, दो लिया, सॉरी दो प्याज हमने बारीक बारीक कुतर लिए हैं। ये देख सकते हैं जो हमारी मिर्च है, टमा-, टमाटर, अदरक वगैरह हमने बारीक बारीक क्रश कर लिया, कूट काट लिया। और कढ़ाई में जो तेल पूरा गर्म करके तो उसमें आ, हम अब जो प्याज को गोल्डन फ्राई करेंगे। गोल्डन फ्राई करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हम अपना जो लहसुन अदरक का जो पेस्ट है और हरी मिर्च कूटी हुई है वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको फ्राई होने देंगे। इसको गोल्डन फ्राई होने तक हम प्याज को ऐसे ही फ्राई करते रहेंगे। और इसके बाद हम इसमें जो है टमाटर, टमाटर के बाद जो हमने मटर छीले हुए थे वो मटर के दाने वो भी ऐड कर देंगे। और इसके बाद जो हमने जो patta ghobi बारीक बारीक काट ली थी तो वो ऐड करेंगे। मगर उससे पहले हम इसमें मसाले वगैरह ऐड करेंगे, जिसमें एक चम्मच जो है हमने ली है अपनी हरी मिर्च, एक चम्मच ली है हमने नमक, हल्दी, गरम मसाला। और ये अच्छे से इसको भूनने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमारी patta ghobi हमने बारीक बारीक काटी हुई है वो ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम एक ढक्कन से कवर कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसको 10 से 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही पकाएंगे। और दस, दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं। इसको आप देखेंगे कि हमारे जो मटर है और जो सब्ज़ी है गल चुकी है या नहीं गल चुकी। इसको चेक करने के बाद अगर हमें इसमें महसूस हो कि भी ये अभी हमारी ये सब्ज़ी कच्ची लग रही है तो इसको अभी थोड़ी देर के लिए और इसी तरह ढक ढक कर पकाएंगे।
तो इसका जो कलर देखकर आपको पता ही लग रहा होगा कि कितना टेस्टी है। मटर अभी थोड़े कच्चे हैं तो इसलिए हमने थोड़ी देर के लिए और इसको बनाना चाहा। तो इसको ढक्कन से कवर करके थोड़ी देर के लिए और पकाया। और तकरीबन पाँच सात दस मिनट के बाद हमारी जो सब्ज़ी है देख सकते हैं बन के बिल्कुल रेडी है और बिल्कुल मटर भी गल चुके हैं और इसको प्लेट में सर्व करेंगे और उसके धनिया, साबुत धनिया से उसे गार्निश करके और प्लेट में सर्व करेंगे। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर दें और हम बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि जब भी हम नई से नई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन जाता रहे और ऐसे ही हमारे चैनल को प्यार देते रहें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। ऐसे ही हमारे चैनल को प्यार देते रहें और हम अच्छी अच्छी नई नई वीडियो आपके अपनी चैनल पर डालते रहेंगे। और धनिया से अच्छे से गार्निश करने के बाद जो इसका जो टेस्ट आ रहा था वो वीडियो तो मैंने बाद में ही इसको वॉइस दी है, मगर जो टेस्ट इतना मज़ेदार आया सब्ज़ी का कि मज़ा ही आ गया। आप भी अपने घर में ऐसे ही बनाएं और खा के बनाकर टेस्ट करके हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारे तरीके से बनाई गई हुई patta ghobi Mutter की सब्ज़ी कैसी लगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।